Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं राजस्थान जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। तो आप वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना। आज का हमारा टॉपिक है झील। झील से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन है वो आपको इसी वीडियो में मिल जाएंगे। आज का पहला क्वेश्चन है, आज का पहला क्वेश्चन है कांतली नदी का उद्गम स्थल कौन सा है? तो कांतली नदी का उद्गम स्थल है दोस्तों खंडेला की पहाड़ी। एक नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी नदी समूह सांभर झील में गिरती है? तो सांभर झील में मंथा नदी, रूपनगढ़ खारी और खंडेला नदी गिरती है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की पवित्र झील कौन सी है? तो आपको पता होगा पवित्र झील पुष्कर है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। सबसे पवित्र झील पुष्कर है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की खारे पानी की झीलें किस महासागर का अवशेष मानी जाती हैं? तो टेथिस सागर का अवशेष मानी जाती है। और जो मीठे पानी की झीलें हैं वो गोंडवाना लैंड के अवशेष से मानी जाती हैं। तो इसका बी ऑप्शन है टेथिस सागर। अगला क्वेश्चन है, गोमती नदी के पानी को रोककर राजसमंद झील का निर्माण करने वाला शासक कौन था? तो वो था महाराणा राज सिंह। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की प्राचीन प्राकृतिक झील कौन सी है? तो राजस्थान की प्राचीन प्राकृतिक झील पुष्कर झील है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो जयसमंद झील है उदयपुर के अंदर, वो राजस्थान की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, जल संकट की समस्या गंभीर हो रही है, इसका कारण क्या है? तो इसका कारण दोस्तों वर्षा की अनियमितता, असमता वितरण, जनसंख्या का बढ़ता दबाव। तीनों ऑप्शन इसके सही है। उपरोक्त सभी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जल संरक्षण क्या कहलाता है? जल संरक्षण है वो पानी की खपत में कमी करना है। ओके, ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, जल संरक्षण संग्रहण क्या है? तो जल संग्रहण है वो है दोस्तों पानी को एकत्रित करना। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, जल संग्रहण की विधि क्या है? जल संग्रहण की विधि है नाड़ी, बावड़ी, टांका, तीनों ही है। तो उपरोक्त सभी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जैसलमेर क्षेत्र में जल संग्रहण की प्राचीन विधि कौन सी है? तो वो है खड़ीन। ए ऑप्शन इसका सही होगा। खड़ीन है वो जैसलमेर साइड में होती है। अगला क्वेश्चन है तेरह नंबर, अलवर जिले क्षेत्र में परंपरागत जोहड़ पद्धति के पुनरुद्धार का श्रेय जाता है, तो वो किसको जाता है? राजेंद्र सिंह को जाता है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में जल की कमी का कारण क्या है? जल की कमी का कारण यही है वर्षा की कमी, वाष्पीकरण की उच्च दर और रेगिस्तान की उपस्थिति। डी ऑप्शन इसका सही होगा, उपरोक्त सभी। अब हमें सुमेलित करना है। क्वेश्चन है, लिफ्ट परियोजना और पीने की आपूर्ति जिले दिए गए हैं, उन्हें हमें सुमेलित करना है। तो कंवर सेन लिफ्ट नहर है वो कहाँ पर है? कंवर सेन लिफ्ट नहर, ए ऑप्शन है कंवर सेन लिफ्ट नहर। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है बीकानेर में।
गंदेली सावा लिफ्ट नहर वो कहाँ पर है? चूरू में। अगला है राजीव गांधी लिफ्ट नहर, यह है नागौर में। और गजनेर लिफ्ट नहर परियोजना है वो है, सॉरी राजीव गांधी लिफ्ट नहर जोधपुर में है और गजनेर लिफ्ट नहर परियोजना है वो नागौर में है। ओके, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा सी ऑप्शन, सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित सिंचाई परियोजनाओं को सुमेलित करना है हमें, यह भी क्वेश्चन सुमेलित करने वाला है। तो एक साइड में परियोजना दी है, दूसरी साइड में हमें जिले दिए हैं, तो हमें सुमेलित करना है। तो बांकली नदी है वो है जालोर में, और सोम कमला अम्बा नदी है वो है डूंगरपुर में, और मोरल नदी है वो है प्रतापगढ़ में, और जाखम नदी है वो सवाई माधोपुर में है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ओके, अगला जो क्वेश्चन है पांचना बांध कहाँ पर स्थित है? तो पांचना बांध आपको पता है करौली में स्थित है, बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? कथन दिया है तो कौन सा कथन है जो सही नहीं है? कुएं एवं नलकूप राजस्थान में सिंचाई के प्रमुख साधन है। गंग नहर का निर्माण कार्य उन्नीस सौ सत्ताईस में हुआ था। इंदिरा गांधी नहर के जल का उपयोग केवल सिंचाई के लिए होता है, यह गलत है, सी ऑप्शन इसका गलत है। खड़ीन शुष्क राजस्थान में जल संरक्षण की परंपरागत विधि है, यह सही है। बाकी सी ऑप्शन है वो गलत है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर तो सी होगा। अगला क्वेश्चन है किस नदी पर मेजा बांध का निर्माण हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों कोठारी नदी पर मेजा बांध है वो बनाया गया है, बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है राणा प्रताप सागर बांध किस नदी पर स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है चंबल नदी, सी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है निम्नांकित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? जो गलत है सुमेलित वो हमें राइट आंसर देना है। तो इसका जो फर्स्ट ऑप्शन है इंदिरा गांधी नहर परियोजना राजस्थान और पंजाब में है, भाखड़ा नांगल बांध परियोजना पंजाब हरियाणा और राजस्थान में है, चंबल घाटी परियोजना राजस्थान मध्य प्रदेश में, माही बजाज सागर परियोजना है वो गुजरात एवं राजस्थान में है। तो आपको पता होगा इंदिरा गांधी नहर परियोजना है वो राजस्थान और पंजाब में नहीं है, तो इसका ए ऑप्शन है वो गलत है, लेकिन आंसर इसका ए ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है इंदिरा गांधी नहर परियोजना का उपनाम क्या है? इंदिरा गांधी जो नहर परियोजना है उसका नाम राजस्थान की मरुगंगा है, सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है राजस्थान की फीडर किस जगह समाप्त होती है? तो फीडर दोस्तों मसीता वाली हेड है वहां पर समाप्त होती है, बी ऑप्शन इसका सही है जो हनुमानगढ़ में है। अगला क्वेश्चन है चौबीस नंबर इंदिरा गांधी नहर परियोजना नहर निर्माण कार्य वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन से प्रारंभ हुआ और उसका उद्गम है वो कब हुआ था? तो इसका उद्गम हुआ था सतलुज व्यास नदी पर हरी बांध से, सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है इंदिरा गांधी नहर परियोजना में लिफ्ट नहरों की संख्या कितनी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सात लिफ्ट नहर है, सी ऑप्शन इसका सही होगा।
अगला क्वेश्चन है, पन्नालाल बारूपाल लिफ्ट केनाल से प्रमुखतः कौन से जिलों को जलापूर्ति की जाएगी? तो इसका करेक्ट आंसर है बीकानेर व नागौर को, बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, बीसलपुर बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो बीसलपुर बांध आपको पता है बनास नदी पर बनाया गया है। बी से बनास और बी से बीसलपुर बांध, बी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है छब्बीस नंबर, बीसलपुर किस जिले में स्थित है? तो बीसलपुर टोंक में स्थित है, ए ऑप्शन इसका सही है। अगला क्वेश्चन है, बीसलपुर परियोजना का संबंध किस नदी से है? तो ये आपको पता होगा बनास नदी से, ऊपर बता दिए हैं, तो डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, पांचना बांध किस जिले में स्थित है? तो पांचना बांध है वह दोस्तों करौली में, सी ऑप्शन इसका सही होगा। मिट्टी से बना बांध कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मिट्टी से बना बांध है कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है पांचना बांध, बी ऑप्शन इसका सही होगा। ये क्वेश्चन थे दोस्तों, आपको कैसे लगे कमेंट में जरूर बता दें। वीडियो लाइक कर ले, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर।